नमस्कार, दोपहर के दो बज गए और वक्त है मेरा गांव मेरा देश है के यूपी एडिशन का। दर्शकों, uttar pradesh में पहले चरण और दूसरे चरण के विधानसभा चुनाव हो चुके हैं। मतलब पश्चिमी uttar pradesh और पश्चिमी uttar pradesh की परिधि में चुनाव संपन्न हो चुके हैं। अब ऐसे में चुनाव जो है वो तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा और सातवां चरण देखेगा और इस ओर आगे बढ़ रहा है। तो जब चुनाव आगे बढ़ रहा है वैसे वैसे ही हम अपने कार्यक्रम में आगे बढ़ रहे हैं और अब आगे बढ़ते हुए हम पहुंचेंगे बुंदेलखंड। तो बुंदेलखंड जो कि दरअसल वीरों की भूमि है, वीरांगनाओं की भूमि है, बुंदेलखंड आखिर कितना बदला, उसकी तस्वीर कितनी बदली, वो तो इसी चीज से जाहिर हो जाता है कि किस तरीके से बुंदेलखंड के घाटों पर I love Mahoba की तस्वीरें भी नजर आती हैं। Mahoba की आज हम बात करने जा रहे हैं। Mahoba में दो विधानसभाएं हैं और साथ ही साथ उन्नीस सौ पचानवे में हमीरपुर से अलग होकर एक नए जिले का निर्माण हुआ था और इस जिले का नाम रखा गया था Mahoba. Mahoba बुंदेलखंड के अंदर आता है। लेकिन क्या Mahoba विधानसभा में कुछ बदलाव देखने को मिला है? दो हज़ार सत्रह से दो हज़ार बाईस के बीच में यहां पर बीजेपी से विधायक रहे आर के गोस्वामी साहब, तो क्या कुछ बदलाव हुआ या तस्वीर ज्यों की त्यों ही है? इस बार क्या परिवर्तन होगा या रिपीट होगा, इसको जानने और समझने की कोशिश करेंगे। लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि आज Mahoba का सियासी गुणागणित, Mahoba का सियासी मौसम, Mahoba की सियासी हवा को बदलने का प्रयास करने के लिए खुद योगी आदित्यनाथ मुख्यमंत्री uttar pradesh पधारने वाले हैं। वो यहां आकर एक जनसभा को संबोधित करेंगे, साथ ही साथ ये नारा बुलंद करेंगे कि एक बार फिर योगी सरकार को बनाइए और साथ ही साथ अपने पक्ष में मतदान करने की भी वोटरों से अपील करेंगे। लेकिन उससे पहले Mahoba की जनता क्या सोचती है, जनता का मूड क्या है, Mahoba का मौसम जो सियासी है वो क्या कुछ कहता है, इस सबको टटोलने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ हमारे रिपोर्टर और मेहमान आम दर्शक जुड़ेंगे जिनसे हम बातचीत करेंगे और जानेंगे समझेंगे कि आखिर Mahoba क्या कुछ कहता है। लेकिन उससे पहले आपको Mahoba का डिजिटल दर्शन करवाएंगे। Mahoba विधानसभा आखिर दिखती कैसी है, इन तस्वीरों के जरिए आप देखिए और महसूस कीजिए कि Mahoba आखिर क्या चाहेगा। क्या Mahoba दो हज़ार सत्रह में भी ऐसा ही दिखता था, क्या परिवर्तन हुआ है? साथ ही साथ यह भी समझेंगे कि क्या Mahoba को देखते वक्त आपके जहन में ऐसा कोई भी ख्याल आता है कि Mahoba में कुछ अलग हुआ है, Mahoba में कुछ कमाल हुआ है, Mahoba में विकास के नाम पर कुछ अलग देखने को मिल रहा है। क्या ऐसा दिखता है आपको तस्वीरों से? अगर नहीं दिखता है तो क्यों नहीं दिखता है, इसके लिए जिम्मेदार कौन है, इस पर भी जांच करेंगे, चर्चा करेंगे। साथ ही साथ अगर कुछ बदलाव देखने को मिला है, अगर 2017 का Mahoba 2022 के Mahoba से अलग नजर आता है तो आखिर इसके लिए क्रेडिट किसको दिया जाना चाहिए? क्या प्रदेश सरकार से जनता खुश है या नहीं खुश है? क्या स्थानीय विधायक से जनता खुश है या नहीं खुश है? इसके साथ ही साथ कौन सी वो योजना है जो जनता को सीधे तौर पर लाभ पहुंचाती रही, या फिर वो कौन सी योजना है जो जनता तक पहुंची ही नहीं? वो कौन सी योजना है जिसको लेकर जनता खुश है, या फिर वो कौन सी योजना है जो सिर्फ कागजों में पाई जाती है लेकिन प्रैक्टिकल रूप से जमीन पर आज तक यहां की जनता ने नहीं देखी। तो आल्हा उदल की नगरी वीरभूमि Mahoba, जिसकी आज हम बात करने जा रहे हैं, वीरों की भूमि है, वीरांगनाओं की भूमि है। लेकिन जब बुंदेलखंड की एक बड़े पर्सपेक्टिव पर बात करते हैं तो हम लोग ये चीज नोटिस करते हैं कि आज तक बुंदेलखंड को वो नहीं मिला जो बुंदेलखंड आस लगाए देख रहा था। तो क्यों नहीं मिला, कैसे नहीं मिला? क्या अब जो मौजूदा विधायक हैं उन्होंने कुछ यहां की परिस्थितियों को बदलने का प्रयास किया या नहीं किया? इन सभी विषयों पर चर्चा करेंगे। हमारे साथ सीधे लाइव हमारे कॉलर जुड़ सकेंगे, हमारे साथ लाइव दर्शक जुड़ सकेंगे, आम दर्शक जुड़ सकेंगे, सभी के लिए लाइंस खुली हुई हैं। तो आम दर्शक हमारे साथ सीधे तौर पर जुड़ेंगे, उनसे हम बातचीत करेंगे और चर्चा करेंगे। नमस्कार साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार सर।
ये बताइए सबसे पहले तो कि Mahoba क्या कह रहा है?
देखिए, Mahoba निश्चित तौर पर विकास की ओर अग्रसर है और लगातार Mahoba जिले में चाहे जिस प्रकार की बातें सामने आ रही हों, लेकिन मुझे लगता है कि Mahoba एक बार पुनः रिपीट होगा।
हम्म हम्म Mahoba एक बार पुनः रिपीट होगा, लेकिन आपका जो तिलक है उसको देखकर काफी लोग कहेंगे कि ये तो तिलकधारी हैं, और तिलकधारी मतलब इक्वल टू भगवाधारी, और भगवाधारी इज इक्वल्स टू बीजेपी, तो लोग कहेंगे कि आप तो ऑलरेडी बीजेपी हैं।
नहीं, मैं बीजेपी किसी पार्टी से नहीं हूँ, मैं किसी भी पार्टी से नहीं हूँ, लेकिन जो माहौल है या जो जनता चाहती है वो निश्चित तौर पर बीजेपी ने कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ दिया है।
हाँ। हाँ। हम्म। हम्म।
इस वजह से मुझे लगता है कि बीजेपी रिपीट होगी।
अच्छा ठीक है, किस वजह से आपने कहा कि बीजेपी ने दिया है, तो वो क्या दिया है जिसके चक्कर में आज आपको लगता है कि जनता बंपर वोट करेगी बीजेपी को? वो क्या दिया है? और प्रदेश सरकार ने दिया है, प्रदेश सरकार ने दिया है, या फिर इसमें कुछ सपोर्ट विधायक जी का भी आपको नजर आता है कि विधायक जी ने भी कुछ काम किया है?
चाहे वो गरीबों को खाद्यान्न, चाहे देखिए, अगर सरकार की बात करें तो कहीं ना कहीं दो चीजें यहाँ पर हैं।
हम्म।
जो पत्थर उद्योग था वो पूरी तरह प्रभावित हुआ सरकार की नीति के तहत, लेकिन यहाँ के विधायक ने उस पूरे मामले को परसू किया, लेकिन फिर भी उस पर सुधार नहीं हो पाया।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब कहीं जाकर के जो पट्टे हुए हैं तो कम से कम जो बीस हजार मजदूर है, जो पहाड़ों में काम करने वाला मजदूर है, उसको रोजगार मिलेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
जो रॉयल्टी थी वो बहुत महंगी थी, अब रॉयल्टी के रेट घटे हैं, तो निश्चित तौर पर जो कबरई क्रैशर मंडी है वहां के लिए जो मजदूर है बीस हजार आम यहाँ के आसपास के गांव का, उसको रोजगार मिलने की बड़ी संभावनाएं बढ़ी हैं।
हम्म। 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 अच्छा, हम काफी चर्चा करते हैं, हर विधानसभा में गया भी हूँ, घूमा भी हूँ, Mahoba भी आया हूँ। एक चीज मैंने महसूस की है, हम लोग चर्चा बड़ी फ्रैंक चर्चा रखते हैं इसको, बिल्कुल एक तरीके का जो भी बंधन आपको लग रहा हो उस बंधन को तोड़ दीजिए और बिल्कुल एक फ्रैंक चर्चा करेंगे। चर्चा में यह है कि नेता मंत्री इनके जब हम भाषण सुनते हैं, और Mahoba एक ऐसी धरती है जहां पर आजाद भारत में पहले प्रधानमंत्री थे नरेंद्र मोदी जिन्होंने कदम रखा, इससे पहले तो किसी ने कदम नहीं रखा, ठीक है।
जी।
दूसरी चीज, पश्चिमांचल की बहुत बात होती है, पश्चिमी uttar pradesh सबको चाहिए, इनको भी चाहिए, उनको भी चाहिए, जो पीछे खड़े हैं उनको भी चाहिए, लेकिन बुंदेलखंड को लेकर इतना ज्यादा कोई उत्साहित नहीं दिखता है।
मैं, मैं अगर इस पे आपका ध्यान चाहूंगा, क्योंकि Mahoba जो है वो केवल दो मात्र विधानसभा का जिला है।
हम्म। हम्म।
बुंदेलखंड में, पूरे बुंदेलखंड में उन्नीस सीटें हैं।
हम्म।
अगर हम किसी भी बड़े जिले की बात करते हैं तो एक जिले में आठ से दस विधानसभाएं होती हैं, इसलिए उनकी मजबूरी हो जाती है वो आठ विधायक एक साथ जब खड़े होकर एक जिले की बात करते हैं तो विकास जो है वो उस जिले की तरफ सरकार का ध्यान झुक जाता है और विकास भी झुक जाता है।
हम्म। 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 हम्म।
जब यहाँ पर सत्रह विधायक खड़े होकर के जब बात एक साथ करते हैं तब भी नहीं सुना जाता है, क्योंकि अलग-अलग उनमें बंटवारा हो जाता है।
हम्म। हम्म।
बुंदेलखंड किसी को कम चाहिए, किसी को ज्यादा चाहिए, तो ये बातें सामने आ जाती है, इसीलिए बुंदेलखंड की ओर सरकारों का ध्यान कम हो पाता है।
हम्म। ठीक है, बाकी ये बताइए कि बुंदेलखंड की जो जनता है वो कितना संतुष्ट है, और इसको नेगेटिव एस्पेक्ट में मुझे बताइए कि वो कौन से काम है जहां पर सरकार या विधायक फेल रहे, आपको लगता है कि पास हो सकते थे लेकिन दिलचस्पी नहीं दिखाई।
देखिए, देखिए सबसे बड़ी चीज है कि चिकित्सा जो सुविधा होनी चाहिए उस पर विधायक फेल रहे, क्योंकि विधायक यहाँ पर चिकित्सीय लाभ इसलिए नहीं दिला पाए क्योंकि यहाँ कोई डॉक्टर आना नहीं चाहता।
हम्म। आर के गोस्वामी विधायक हैं,
राकेश, हाँ, राकेश कुमार गोस्वामी विधायक।
राकेश कुमार गोस्वामी आर के गोस्वामी विधायक हैं, दोबारा टिकट मिला है?
जी जी, उनको दोबारा टिकट दिया है पार्टी ने।
ठीक है, टिकट दोबारा दिया है मतलब कि पार्टी ने जो अपना निरीक्षण करवाया होगा उसमें कहीं ना कहीं वो ठीक ठाक पाए गए होंगे।
जी।
ठीक है, आप मुझको ये बताइए कि अब बुंदेलखंड से थोड़ा बाहर निकलते हैं, आगे निकलते हैं, क्योंकि आप एक बार अपना नाम और दोबारा बता दीजिए, माफ कीजिएगा।
मेरा नाम अमित श्रोती है।
ठीक है अमित जी, मुझे ये बताइए, बुंदेलखंड से पहले तो Mahoba से बाहर निकलते हैं, बुंदेलखंड, बुंदेलखंड से बाहर निकलते हैं तो uttar pradesh में आ जाते हैं। uttar pradesh में आप ये बताइए कि अभी योगी की सरकार रही, उससे पहले अखिलेश यादव की सरकार रही, उससे पहले मायावती की सरकार रही, अगर इन तीन सरकारों को एक साथ सामने खड़ा कर दे तो आप किसकी तरफ कौन सी बटन दबाएंगे आप?
निश्चित तौर पर मैं योगी की तरफ जाना चाहूंगा।
इतना सोचा किस लिए?
सोचा इसलिए कि किसी भी अ, सार्वजनिक मंच में बड़ी बात है कि मैं किसको वोट
हाँ हाँ। नहीं नहीं, अभी कुछ भी कुछ कुछ भी पर्सनल नहीं है, अभी कुछ भी पर्सनल नहीं है। मैं एक मौसम समझने की कोशिश कर रहा हूं कि आप बता रहे हैं मुझे कि यहां की जनता जो है वो इस तरीके से सोच रही है। इसमें मैं आपका नहीं ले रहा हूं कि अमित जी किसका बटन दबा देंगे जाके। अमित जी तो अमित जी हैं, घर से निकले योगी जी के नाम का बटन दबाने, रास्ते में मायावती जी का एक वीडियो देख लिया और मायावती जी के नाम पे बटन दबा दिया।
जी।
और इधर कावेंद्र चौहान समझे बैठे हैं कि अमित जी तो योगी जी को ही बटन दबाएंगे। तो ऐसे तो ये तो बदलता रहता है, ये तो मौसम बदलता रहता है, इसको लेकर चर्चा नहीं है। लेकिन हम ये जानना चाह रहे हैं आपसे कि अभी तक मैं दफ्तर से छुट्टी ली, साउथ इंडिया चला गया घूमने। साउथ इंडिया में जब मैं गया तो वहां के लोगों की चीजें बड़ी अलग हैं, वहां के लोग सोच अलग रहे हैं। गुजरात गया, गुजरात में 16 साल का लड़का कह रहा है कि 1000 करोड़ की कंपनी खड़ी कर दूंगा परसों, मतलब ऐसी बात कर रहा है वो। तो uttar pradesh का मैं जब मैं वापस लौट कर आया, तो uttar pradesh में जब वापस लौट के आया तो एक युवा कह रहा है मुझसे कि मैं नगर अध्यक्ष बन जाऊंगा परसों। तो यहां पर राजनीति को लोग बड़ा सिर आंखों पर रखते हैं, ये पहली चीज। दूसरी चीज अमित जी, क्योंकि आप काफी समझदार व्यक्ति हैं, आप जानकार लग रहे हैं काफी चीजों के, uttar pradesh में हम किसी भी तरीके की चर्चा कर लें, आप मेरे साथ जुड़े हैं लेकिन ये दर्शकों के लिए है कि uttar pradesh में 2017 का चुनाव हो, 2012 का चुनाव हो, 2007 का चुनाव हो, आप भी देख रहे होंगे, मैं भी ने भी देखा है, हर बार कहीं भी अगर कोई सरकार का विरोधी है, मौजूदा जो भी उस समय सरकार रही होगी, तो वो कह रहा होगा कि बेरोजगारी तो भैया ऐसी बढ़ी कि माउंट एवरेस्ट हो गई, ठीक है, वो करेगा भैया शिक्षा व्यवस्था तो पूरी तरीके से धड़ाम हो गई। तीसरा व्यक्ति ये कहेगा कि अरे भैया ऐसी बेरोजगारी हुई, पिछली सरकार में कलेक्टर थे, इस सरकार में कैंची लेकर बाल काट रहे हैं, ठीक है। तो ये सब चीजें आप हर हर बार 2012 में भी, 2017 में भी, 2022 में भी, अभी मैं अगर बोलने लग जाऊं, जो सरकार का विरोधी होगा वो एक सांस में रट्टा मार के बोल देगा कि बेरोजगारी बढ़ गई है, महंगाई बढ़ गई है, शिक्षा धड़ाम हो गई है, स्वास्थ्य व्यवस्था धड़ाम हो गई है, सब खत्म, अब झोला लेकर जाने का समय आ गया है। लेकिन एक चीज समझिए कि uttar pradesh को अगर हम और अमित जी आप बात करें, एक बहुत बड़े पर्सपेक्टिव पर बात करें, तो uttar pradesh में दरअसल आज तक इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ ही नहीं है। समझ रहे हैं आप, बहुत गंभीर विषय है ये कि uttar pradesh में आज तक इंडस्ट्रियलाइजेशन ही नहीं हुआ, और uttar pradesh में आम लोगों का रहना भी मुश्किलात वाला हो गया है आजकल।
जी, जी।
जो बहुत <clears throat> अमित जी अगर मैं सही कह रहा हूं तो मुझे बताइएगा, नहीं तो टोक दीजिएगा।
जी, मैं सुन रहा हूँ।
मैं कोई चीज वो नहीं कर रहा हूं, लेकिन मैं एक वैसे वैसे पर्सपेक्टिव पे बता रहा हूं कि uttar pradesh में अगर आज कोई सीधा साधा परिवार है, मतलब आदमी जो है वो एलआईसी में एजेंट है, महीने की इतनी तनख्वाह पाता है कि दाल रोटी और बढ़िया घी आता है, ठीक है, और रविवार को कहीं आसपास मोहन ढाबा और फलाने ढाबे में जाकर खाना खा लेता है परिवार के साथ। वो व्यक्ति आज की तारीख में अपने बच्चे को पढ़ाना ही नहीं चाहता uttar pradesh में। वो भेज रहा है नैनीताल, भेज रहा है दिल्ली, भेज रहा है कहीं और, या ज्यादा से ज्यादा तो लखनऊ भेज दिया। तो ये चीजें क्यों हैं? ये फर्क है। युवा जो है, मैं पूरे दिन देखता हूं, ये बड़ी व्यवहारिक चर्चा है अमित जी, ठीक है, इसको समझिएगा। अब मैं uttar pradesh चुनाव के लिए भ्रमण पर था, तो एक जगह है, उसका नाम है फर्रुखाबाद में वो पड़ती है, अमृतपुर विधानसभा है। अमृतपुर विधानसभा में पिछले सत्रह चुनाव जो हुए हैं उसमें से सोलह चुनाव एक ही परिवार के लोग जीते हैं। मतलब दादा जीते, दादाजी के बाद फिर बेटा आया, बेटा जीतता गया, फिर बेटे के बाद उनका बेटा आया, वो जीतता गया। और इस बार पहली बार टिकट नहीं मिला, तो अब रो रहे हैं, कह रहे हैं कि जे क्या हो गया। जनता वहां की वही है। सीता देवी जो थी उनके घर पर पहले भी चार बर्तन थे और सीता देवी के घर पर आज भी चार बर्तन हैं। और जो परिवार सोलह बार उन्हीं के खानदान से विधायक बनते गए, उन्होंने साइकिल से लेकर स्कूटर भी खरीदा, स्कूटर से मोटरसाइकिल भी खरीदी। आज इतनी कारें हैं कि खुद नहीं पता कि कितनी कारें हैं, लेकिन ये परेशान है, ये कह रहे हैं कि धोखा हो गया आपके साथ। तो ये एक पहली चीज। दूसरी चीज, जब हम भ्रमण पर निकले, और आप भी अमित जी इस चीज को महसूस करते होंगे, अब अभी अमित जी को लीजिए स्क्रीन पर प्लीज। अमित जी, ये चीज आप भी महसूस करते होंगे कि युवा जो है, हम जब देख रहे थे, ज्यादातर युवा की बात कर रहा हूं, मेजोरिटी की, सरकार की नीतियां गलत है वहां है, सरकार ने परीक्षा जिस तरीके से करवानी चाहिए उस तरीके से नहीं करवाई, सौ प्रतिशत गलत है सरकार, पद भी खाली है। और ज्यादा से ज्यादा मैं तो कहता हूं सरकार को हमेशा यूपीएससी जैसे परीक्षाएं करवाता है, उससे सीख लें, चार दिन की क्लास ले लें, वो तो पैसा भी नहीं लेंगे, आप ही के लोग हैं, तो ज्यादा सीखने। लेकिन युवा जो है, मैंने इतना युवा देखा है रोता हुआ कि भैया ये सरकारी नौकरी हमें नहीं मिल रही, हम चार साल से घर पे बैठे हैं, सगाई हो गई है, लेकिन जो लड़की वाले हैं वो कह रहे हैं कि भैया तुम तो कुछ हो ही नहीं, बाबू नहीं बने तुम तो अभी तक, तो भैया शादी नहीं हो रही। वो बाबू हैं लेकिन सरकारी बाबू नहीं है, तो इसलिए शादी नहीं हो रही। अब आप इसको समझिए कि जब मैं भ्रमण पर था, जब मैंने चुनावी कार्यक्रम कर रहा था, तो देख रहा हूं कि युवा सुबह सुबह उठकर हाफ कच्छा पहनकर, सैंडो बनियान पहनकर सड़क पर निकलकर खैनी दबा रहा है और खैनी खाते हुए बोल रहा है कि भैया सरकार ने तो सब बंटाधार कर दिया, नौकरी तो कोई है ही नहीं, और वो शाम तक मसाला खा रहा है। तो अगर युवा भी अगर जागृत नहीं होंगे और हर चीज, एक किसी अभी बहुत बड़े बुद्धिजीवी ने कही थी कि दरअसल समस्या यह है कि हर चीज सरकार पर डाल दो, हर चीज सरकार पर डाल दो, तो हर चीज सरकार पर नहीं डालनी चाहिए अमित जी, कुछ चीजें व्यक्ति को खुद भी करनी। अब अमित जी आप बात रखिए।
मैं जहां तक आपकी मैंने बातें बड़ी गंभीरता से सुना है।
हम्म।
अगर किसी को ये चाहे कोई व्यक्ति या कोई युवा कि उसे नौकरी मिल जाएगी, केवल फॉर्म भरने से या काम सरकार ही देगी, तो मुझे नहीं लगता कि आज नहीं, आने वाले 10-20 साल, 50 साल में मिलेगी।
हम्म। हम्म।
हम सबको कुछ ना कुछ अलग से करना पड़ेगा।
हम्म।
अपने अपने जीविकोपार्जन के लिए हमें नई-नई चीज़ों पे नए-नए अ, इन्वेस्ट करना पड़ेगा। हम अपने व्यापार की तरफ भी देख सकते हैं, नई इंडस्ट्री खुद लगा सकते हैं, कोई चीज़ें सोच सकते हैं।
हम्म। हम्म।
अगर हम सोचेंगे कि हम नौकरी करके हम बाबू बने या अधिकारी बने तो गिने-चुने अधिकारी ही ज़िले में हैं।
हम्म।
एक ज़िले में 500 से ज़्यादा अधिकारी नहीं है, 4000 से ज़्यादा कर्मचारी नहीं है।
हम्म। हम्म।
तो अगर हम 4000 5000 लोग ऐसे भर्ती हो पाएँगे, लेकिन हमारे ज़िले की जनसंख्या बहुत ज़्यादा है, तो हमें अन्य कामों की ओर अ, देखना पड़ेगा।
हम्म। हम्म। नहीं बने बने बिल्कुल बने, हर चीज के लिए मेहनत करें अमित जी, हर चीज के लिए मेहनत करें, लेकिन ये नहीं है कि अगर दस साल हो गए अब परिणाम में पास नहीं हो रहे हैं, सरकार पर ठीकरा फोड़कर घर में आठ घंटा सो रहे हैं।
नई-नई चीज़ें लाना पड़ेगा।
अब मम्मी कह रही है कि बेटा कैसे दस, तुम बत्तीस साल के हो गए, उठो उठो जाओ बाहर, तुम बत्तीस साल के हो गए।
जी।
अब लड़का उठ के कह रहा है कि बत्तीस साल के तो हो गए लेकिन सरकार नौकरी नहीं दे रही, सरकार की गलती है। वो बाहर जाकर मसाला खाकर, खैनी खाकर और सरकार को गरिया दिया और खुश है।
और
तो ये गलती है यहां पर युवाओं की।
और दूसरा जहाँ तक बिल्कुल, और जहाँ तक आप कह रहे हैं कि युवा जो है राजनीति की तरफ जाना चाह रहा है, आइकॉन समझता है, वो इसलिए समझता है कि सरकार के पास कोई भी ऐसा आंकड़ा नहीं है, जिसमें एक जिसकी आमदनी 1 लाख रुपए उसके खाते में नहीं थे, लेकिन एक पंचवर्षीय के बाद भी अगर वो सरकार में रहा हो या किसी पद में रहा हो, भले ही सरकार में ना रहा हो, वो नेताजी के पास करोड़ों रुपए हो जाते हैं।
हम्म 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 हम्म
तो सरकार को ये आकलन करना चाहिए कि इन्होंने किस पद्धति से कमाया और वो वो सिस्टम अन्य युवकों को देना चाहिए ताकि वो भी इस तरीके से कमा सकें।
हम्म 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 बहुत बढ़िया, हाँ, हाँ, बहुत बढ़िया तार छेड़ दिया अमित जी आपने।
वो ताकि वो नंबर 1 की
अब इस तार का थोड़ा विस्तार करता हूं मैं।
जी।
अमित जी को थोड़ी देर रखिएगा, थोड़ी देर अमित जी को रखिएगा, एक कंप्लीट करते हैं फिर आगे कर देंगे। अमित जी बड़ा बढ़िया तार आपने छेड़ा, इस पर थोड़ा सा मैं विस्तार करता हूं। आपने कहा कि युवा जो है बड़ी दिलचस्पी लेता है, और दिलचस्पी क्यों लेता है मैं आपको बताता हूं, क्योंकि मैं भी एक समय पर बहुत दिलचस्पी लेता था। दिलचस्पी इसलिए लेता है युवा क्योंकि और किसी कारण से नहीं, जनसेवा आप छोड़िए, आप भी हंस देंगे मैं भी हंस दूंगा। जनसेवा जो करते हैं, जिनके ग्राफ में लिखा हुआ है, थोड़े दिनों पहले हमारे साथ आए थे, लाइव थे, उनका नीचे पट्टी, उन्होंने फोन किया बकायदा कि भैया नीचे पट्टी चलवाओ, हम जनसेवक हैं। और जब वो जनसेवक बैठे हुए थे सामने, उनके इस पांच, इन उंगलियों में पांच अंगूठियां थी, इसमें पांच अंगूठी थी, गले में ये सोने की मोटी चेन की पूरी स्क्रीन पर चेन ही चेन दिख रही थी। तो हमने कहा ये कौन सी जनसेवा है जिसमें इतना सारा मेवा है। खैर अब जो चीजें हैं वो अमित जी बिल्कुल बदल चुकी हैं। कैसे बदल चुकी है इसको थोड़ा दिखाता हूं और दर्शक भी हमारे देखेंगे।
चीजें ऐसे बदल चुकी हैं कि वो दौर चला गया अमित जी, वो दौर चला गया जब कोई नरेंद्र मोदी जीवन भर की तपस्या करके, जीवन भर झाड़ू लगाने से, चाय बांटने से, पार्टी में काम करने से लेकर आज प्रधानमंत्री बन गया।
जी।
मुलायम सिंह यादव साइकिल चलाते रहे, साइकिल चलाते रहे, खेत बीहड़ खलियान हर जगह कुदाते फंदाते रहे, पंचर हो गई तो पंचर ही लेके चल दिए, शिवपाल सिंह यादव हवा भरते रहे और कहां जाकर मुख्यमंत्री बन गए। कल्याण बाबू, कल्याण सिंह भी ऐसे, लालू प्रसाद यादव कॉलेज में डंडा खाना शुरू किया, एक वक्त ऐसा आ गया खुद ही डंडा मारने लगे। तो इन लोगों ने परिश्रम किया, मेहनत किया और इस जगह पहुंचे। लोहिया जी दिल्ली में डीटीसी की खटारा बसों में लटक लटक कर सफर करते रहे। लेकिन आज की राजनीति बिल्कुल इतर है। ये युवाओं को इसलिए समझा रहा हूं क्योंकि युवा जो है इन्हीं लोगों को देखते हैं कि भैया ऐसे बन गए तो ऐसा ऐसा मिल जाएगा बढ़िया। लेकिन
हमारे यहाँ भी 4-5 नाम हैं, चाहे वो नसीमुद्दीन सिद्दीकी हो, चाहे बाबू सिंह कुशवाहा हो, तो ये लोग एक ये लोग बढ़ के आए, सरकार ने इनको प्रमोट किया, लेकिन अब वो स्थितियां नहीं है।
हाँ। नहीं, हाँ। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, हाँ बिल्कुल। और अब क्या है, अ, हाँ अमित जी मैं फर्क बता रहा हूं। मायावती जी एक महान नेता है, मायावती जी अपने परिश्रम की बल पर इतनी बड़ी नेता बनी, चार बार मुख्यमंत्री बनी, लेकिन युवा आज उसी चीज को देख रहे हैं। लेकिन आज की परिस्थितियां क्यों अलग हैं, दर्शक देख रहे हैं अमित जी और आप भी जुड़े हुए हैं, इसलिए अलग हैं कि आज अगर कावेंद्र चौहान स्कूटर लेकर लखनऊ चले जाएं और समाजवादी पार्टी कार्यालय के बाहर स्कूटर से हॉर्न मारे कि भैया दरवाजा खोल दो, अंदर जाके टिकट मांगनी है, बीस सालों से काम कर रहा हूं, इतनी तेज थप्पड़ मारेगा उसका गार्ड, कहेगा भग जाए यहां से तुरंत। और यही स्कूटर मैं मोड़ कर अगर बीजेपी कार्यालय की ओर ले जाऊं लखनऊ की ओर और, यो कहूं कि भैया प्रणाम, पच्चीस सालों से सड़क पर टेंट बैनर लगा रहा हूं, झाड़ू लगा रहा हूं, अब मुझे टिकट दे दो फर्रुखाबाद से, तो वो ऐसा डंडा घुमा के मारेगा मेरे भगवा सौल लपेट कर कि सीधा फर्रुखाबाद दिखाई दूंगा। और ऐसा ही मायावती क्या है। और अगर मैं अमित जी, अगर मैं गलत कहूं तो टोक दीजिएगा, आज की बात बता रहा हूं, अगर मैं पांच फॉर्च्यूनर लेकर, इतना भारी झोला लेकर, चाहे उस झोलर, चाहे उस झोले के अंदर सिर्फ कपड़े भरे हों लेकिन झोला बड़ा हो, और आगे फ्रंट सीट पर रख के और पीछे पार पांच फॉर्च्यूनर ले जाकर और पचास साठ चेला चिंटू लेकर किसी भी कार्यालय के बाहर चला जाऊं, बाकायदा ठंडा पानी आएगा, कोल्ड ड्रिंक आएगी और बढ़िया शक्कर वाली चाय आएगी और बैठाया जाएगा, एंटरटेन किया जाएगा। और काला झोला अगर बगल में रखा है तो चार लोग और आएंगे, इधर उधर भी बैठेंगे कि हाँ भैया कितना है, ठीक है। तो अब परिस्थितियां बदल चुकी है। अब आम पार्टी कार्यकर्ता, अगर एक हमारे जहां से मैं ताल्लुक रखता हूं वहां का मान लीजिए कोई लड़का है, कोई भी जिसका नाम भोलू है, छोटू है, जो भी है, वो पंद्रह सालों से बीजेपी का बैनर लगा रहा है लटक कर, वो कभी विधायकी का टिकट नहीं पाएगा, कभी नहीं पा सकता। क्योंकि आज के समय में ये युवाओं के लिए इसलिए अमित जी, क्योंकि युवा जो है अपना भविष्य जरूर तलाश रहा है इसमें, लेकिन आज के समय में ये चीज नहीं हो सकती। आज के समय में ये चीज बहुत मुश्किल है। तो ये समस्या है, इसको समझना होगा कि अब वो जनसेवा वाली चीजें, वो सब चीजें बदल गई हैं। अब तो यहां 25 साल इतने लोग हैं, 25 साल 30 साल मेहनत करी, काम किया, और पता लगा कि जब वोट चुनाव का वक्त आया तो बसपा ने टिकट किसे दिया? बसपा ने टिकट दे दिया मुंबई वाले सेठ जी को। अब मुंबई वाले सेठ जी फर्रुखाबाद के भोजपुर में काम करवाएंगे। अब फर्रुखाबाद में, फर्रुखाबाद की सदर सीट है, वहां से सुमन मौर्य को उतार दिया पार्टी ने, सुमन मौर्य को महान दल से। अब सुमन मौर्य इससे पहले फर्रुखाबाद ही नहीं आई आज तक। अब उनसे पत्रकारों ने पूछ लिया कि मैडम फर्रुखाबाद में कितने ब्लॉक हैं, कितनी क्या तहसील लगती है, कौन कौन सी विधान जो विधानसभाएं हैं आसपास वाली वो क्या है, और सड़क का क्या मुद्दा रहेगा। तो वो कह रही कि रुको अभी समझेंगे थोड़े दिनों में। बताओ, तो युवाओं को ये चीज देखनी है कि नहीं अमित जी?
बिल्कुल। तो मैं कुछ कहूँ?
बिल्कुल बिल्कुल, आप कहिए, बिल्कुल।
हाँ, यही यही हालात Mahoba में हुए।
हम्म
जब विजय बहादुर सिंह जो हाई कोर्ट के वकील हैं, उनको अ, बीएसपी ने टिकट दिया और वो यहाँ लोकसभा के प्रत्याशी बने।
हम्म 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 हम्म
उन्होंने कहा कि हम Mahoba को अ, स्पेन बनाएँगे, स्विट्ज़रलैंड की तरह सड़कें होंगी।
हाँ हम्म
कुछ भी नहीं बदला, बल्कि वकील साहब महाधिवक्ता बन गए, फिर इसके बाद और तमाम जगह उनका प्रमोशन होता रहा, जनता वहीं की वहीं रही।
हम्म हम्म ठीक है डायरेक्टर साहब, और भी एक सेकंड अमित जी, डायरेक्टर साहब और भी कोई जुड़ा है क्या?
लेकिन जिस
उनको भी जोड़ लीजिए, जोड़ लीजिए, जोड़ लीजिए। अब अमित जी ही काहे बतियाएं, औरों को भी मौका मिले ना। <laughs> चलिए जोड़िए डायरेक्टर साहब, और भी लोग हैं, जोड़िए उन्हें।
बिल्कुल, बिल्कुल। मैं धन्यवाद दूँगा कि आपने मुझे अपने चैनल में जगह दी और बहुत-बहुत बधाई।
अरे अभी धन्यवाद काहे दे रहे हैं, अभी रुके रहिए, अभी रुके रहिए अमित जी, अभी काहे धन्यवाद देना है। चलिए स्क्रीन पर ले आइए, चलिए दर्शकों को बाद में जोड़ेंगे, स्क्रीन पर लीजिए। चलिए ठीक है, अमित जी को स्क्रीन पर लीजिए आप।
हम्म ठीक है, तो ये देखिए, हम बोल रहे थे काफी देर से, तो हमारे राहुल जी हैं, हमारे संवाददाता साहब हैं, इन्हें भी चैन नहीं पड़ा, ये भी आ गए। अब ये भी कुछ बताएंगे Mahoba के बारे में, लेकिन उससे पहले अमित जी आपने एक बात कही कि जनता दरअसल वहीं की वहीं है। राहुल जी, सामान्य ज्ञान चल रहा है थोड़ा सा, इस गंगा में आप भी डुबकी लगाइए।
जी।
इन्होंने कहा अमित जी ने कि जनता वहीं की वहीं है, वादे बहुत बड़े बड़े किए गए थे। तो आज मैं एक चीज समझा देता हूं, आप दोनों के माध्यम से दर्शक भी समझ लेंगे। जनता आज नहीं, पाषाण काल से लेकर आज तक वही है और आने वाले अनंत काल तक वहीं की वहीं रहेगी, क्योंकि सिर्फ दो जातियां हैं अमित जी और राहुल जी, सिर्फ दो जातियां हैं और कोई जात नहीं है, सिर्फ दो ही धर्म है, दो ही जातियां, हर चीज दो है। एक है आम नागरिक, और आम इसलिए है क्योंकि आम का मतलब होता है जिसे चूस कर खाया जाता है या काट कर खा लो, ठीक है। और दूसरे होते हैं, वो होते हैं एरिस्टोक्रेट, मतलब बड़के लोग, बड़े लोग, ठीक है। अब मैं समझाता हूं कैसे। एक रथ आजकल बहुत घूम रहा है uttar pradesh में, यह है समाजवादी रथ। और यह समाजवादी रथ जब चल रहा है, इस समाजवादी रथ के अंदर जो नेता बैठे हैं वो कह रहे हैं कि हम उसी जनता के नेता हैं, उन्हीं का कल्याण करने के लिए आने वाले हैं, हमारा तो सब कुछ इन्हीं के लिए है, ये देवतुल्य जनता है। और जब वो ये बातें कह रहे हैं तो वो ये उस रथ के अंदर बैठकर एसी कंडीशन में और ठंडा पानी और हल्का सा गुनगुना पानी और सामने हल्का सा वो लेमन टी, ग्रीन टी लेकर बैठे हैं और साथ दौड़, जनता दौड़ी जा रही है बगल में। और जो वो रथ है वो भी ऐसा है जिसमें बटन दबाओ तो टिंग करके ऊपर और बटन दबाई तो टिंग करके नीचे। और वो रथ बढ़िया चल रहा है, टेम्परेचर कंट्रोल्ड है, गर्म पानी है, खाना बन रहा है, फ्रूट कट के मिल रहे हैं उसी बस के अंदर, और जनता सड़क पर सरपट सरपट दौड़ी जा रही है। मतलब ऐसे कि कोई राजा जा रहा हो, मतलब शिवाजी महाराज खुद स्वयं जा रहे हैं इस रथ में बैठकर, ऐसे जनता सरपट सरपट दौड़ रही है। बताइए ये कमाल है कि नहीं है? अब तो मैं वही बता रहा हूं कि जनता महामूर्ख है और जनता में मैं भी हूं तो मैं भी हूं।
मैंने भी जी, मैंने
वो इसलिए है क्योंकि हम लोग ऐसा सोच लेते हैं कि ये लोग जो है हमारा कल्याण करेंगे, ऐसा कुछ नहीं है, सब अपना अपना है, ठीक है। दो ही जातियां हैं, एक जाति है आम की जिसमें मैं भी हूं, अमित जी आप भी हैं और राहुल जी आप भी हैं, और एक है अरिस्टोक्रेट। अरिस्टोक्रेट वो हैं जिनके रथ दौड़ रहे हैं, अरिस्टोक्रेट वो हैं जिनके बग्घियां दौड़ रही हैं, जिनके हवाई जहाज दौड़ रहे हैं। और एक और आपको दिलचस्प बात बताऊं, हमारे, मैं एक जगह गया था, एटा के पास एक जगह पड़ती है, एटा विधानसभा ही है सदर, वहां पर बीस हजार लोग आए। अब योगी जी आए थे, तो बीस हजार लोगों में से मैंने दस पंद्रह लोग ऐसे देखे जो सपा का टोपी लगाए थे। मैंने सपा वाले तुम यहां कैसे आ गए? तो बोले क्यों भैया, हवाई जहाज क्या यही देखेंगे, हम नहीं देखेंगे हवाई जहाज। तो जब ये भीड़ आती है इसमें आधे लोग तो हवाई जहाज देखने आते हैं, आधे लोग तो आते हैं कि बस कैसी है बस देख लें। यह है कि नहीं है राहुल जी? आप तो इसको समझते हैं बखूबी।
अ, जी हाँ, बिल्कुल जो है कि कुछ लोग जो हैं जिन्होंने कभी हेलीकॉप्टर नहीं देखा या हवाई जहाज़ नहीं देखा, वो भी कुछ लोग आते हैं कि हमें भी एक बार हेलीकॉप्टर देखें और बच्चों को भी लेकर आते हैं।
हम्म हम्म हम्म। अरे तीन बार इसलिए बोल रहा हूं, इसलिए बोल रहा हूं कि बचपन में तीन बार मैं बसपा की रैली में खुद चला गया और मुझे यही नहीं पता था बसपा क्या है क्या भाजपा है, तो इसलिए बता रहा हूं।
जी अ, जैसे कि ग्रामीण ग्रामीण क्षेत्र है जो।
हवाई जहाज देखने गया था, हवाई जहाज। हाँ
Mahoba में Mahoba में अखिलेश का हेलीकॉप्टर देखने गए लोगों ने सड़क के बीच बनी रेलिंग ही तोड़ डाली है।
हाँ <laughs> हाँ।
अब उसको बनवाने के लिए नगर पालिका ने लाखों रुपए खर्च किए थे और वो रेलिंग जमींदोज हो गई।
नहीं, तो ये बड़ा गंभीर जो विषय है, इसे मैं बताने की कोशिश कर रहा हूं। आप दोनों भी हमारे साथ हैं, जनता भी इस चीज को समझेगी कि जनता जो है वो एक अलग जात है, अलग बिरादरी है, अलग धर्म है, और दूसरी तरफ है अरिस्टोक्रेसी। अरिस्टोक्रेसी में आते हैं हमारे नेता मंत्री जो अपना आजकल रथ लेकर घूम रहे हैं, हवाई जहाज लेकर घूम रहे हैं, और एक बार जहां चुनाव संपन्न हुए तो ना रथ दिखी ना दिखी हेलीकॉप्टर। तो यही आज चर्चा का विषय था। Mahoba का क्या माहौल है इसको लेकर चर्चा कर रहे थे, लेकिन साथ ही साथ ये भी बता रहे थे कि किस तरीके से जो चुनाव है वो किस दिशा में जा रहा है, साथ ही साथ क्या नेता मंत्री जो आपके साथ वादे और दावे करते हैं उनको किस वजह से पूर्ण नहीं कर पाते। इन वादे और दावे के बीच जनता को भी समझना होगा कि किस मुद्दों पर स्टिक रहना है और किन मुद्दों से अपने आप को अनस्टिक करना है। अगर विकास चाहिए तो किन मुद्दों पर आगे आकर बात करनी है, और अगर यूं ही चलता रहा तो जनता को भी यह समझना होगा कि सिर्फ आप एक ऐसी पोजीशन पर हैं कि आप सिर्फ मौका दे सकते हैं, कभी उन्हें तो कभी उन्हें। विकास की जो गंगा है वो ना तो कभी बहेगी और ना कभी बह रही है। फिलहाल के लिए इतना ही, कल एक बार फिर आपसे मुलाकात होगी। शुक्रिया।